Hello students, I am Dharmendra Pathak. In my previous video, I will describe about Mendel's Law. जो बन्दा अगारी को वीडियो मा मेले, Mendel's को फर्स्ट ला को बारे मा दिस्क्राइब गडए. जासलाए ला को डोमिनेंस भन्यों. ला को डोमिनेंस मा दुटा शुटा शुटे कारेक्टरिस्टिक भई को पेरेंस हरु मां अफे स्प्रिंग हुट उत्पादन हुटा वा दुटा फरक तरक फरक किसिम का गुण अरुबहे का पेरेंस हरु मां रिप्रोडक्षन हो गराु दा. वहिलू बन्च मां फर्स्ट जैनरे Linda मां उत्पादित संतान हरु मां बने रहा मिले डिस्क्राइब गर्यों रख कशरी 100% हाइब्रिद प्रोडक्शन हुन्च तेसले हामिले देखायों आजको यस वीडियो मां मुख्यता हामें मेंडर्ज को दोसरो नियम सेकेंड लोको बारे मां डिस्कसन गर्चों जसमा दुटा फरक फरक गुन अरुबहे का पैरेंस हरुलाइब मोनो हाइब्रिड क्रसमा क्रस पोलिनेशन गराऊँदा पहलो बांसमा हाइब्रिड प्रोडक्शन हुन्च डुमिनेंट क्यारेक्टर मत्रे देखा पर्च र ती अफस्प्रिंग बात फेडी हामिले शेल्फ पोलिनेशन बात एफ्टु जेनेरेशन प्रोडक्शन गर्दा dominant character र recisive character छुट्टी नचाँ just like law of segregation बन्छा तो सब बंदा पहला law of segregation बने को की हो तो जती पनी characteristic हरू हुन्छा जिवमा बनस्मपती मा ती सबय हरू प्रशस्त मात्रा मा या ती सबय गुन हरू बिद्धमान हुन्छा कुने गुन देखा पर्छा जुन पहलो बनस्मा देख़्ियो dominant character र जुन देख़्िया न लुके र बस्यो र अरको next generation मा वा homozygous र हेट्रोzygous मध्धे दूबई मा देखा पर्यो भने तेसला है dominant character र होमोzygous मा मात्रे देख़्ियो भने तेसला है recisive character बन्छो मुखे तर यो dominant र र recisive character हरू एक और कोशंगा mix हो दैना पुना फेरी छुटीन चन जसलाईने आमी के बन्छो law of segregation तो सब बन्दा पुछला है मिले law of segregation बने को के हो एरा यो लाया मि mendels second law बन्छो यो के हो mendels second law in first law मा हा मिले की define गरे हो only dominant character seen in F1 generation अब second law मा के पाँश हो in F2 generation dominant character and recisive character get separated बन्दे law of segregation लाय mendels को dominant law को continuity बनी बन्छो है रहा हो in monohybred cross monohybred cross बन्दा लेका स्तो लाय off spring ग्वाव crossing bitbin sampling parents having one pair of contrasting character one pair of contrasting character अनली डुमिनेंट क्यारेक्टर शीन इन एफ़न जनरेशन अब एफ़न जनरेशन अमा डुमिनेंट मेट्री दिक्यो रिशिशिव चारेक्टर रिमेंज रिमेंजी हीडियर यो के होला लुकेर बसे को हुँँचा अब यो लुकेर राय को रसेशिव चारेक्टर और को नेक्स जनरेशन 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 फिच गेट जनरेशन जनरेशन अब एफ़ टू जनरेशन मा गवारा ये क्योंचा छुटिंचा ओ इसला हमी कीवांच वेरों मनोहिड़ीड क्रसमा टेस्थापारेंट, षरुब विच रिप्रॅट्द का नगाव जन्डिल कूर गवांग जनरेशन। एन डिलाविछ संगल मै जनरेशन जनरेशन भीडो हरेक्ज क Familien कारलेशन लुके घडिंग अब यसला हमीले ने है रफ-वड फिंग when we define then we can write self pollination among the offspring of F1 generation produce offspring in F2 generation of F1 generation of offspring in F2 generation F2 generation produced in which dominant character and and recessive character get separated and 2 generation of dominant character and recessive character and see love segregation and now by example as for example crossing crossing between and tolpi plant and and tolpi and tolpi plant and tolpi plant and tolpi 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 100 % of spring formed in hybrid top अब इस मा रेसेशिव क्यारेक्टर, सट पी प्लान्ट को स्मल टी हैरों, सब इमा छो तरक्य छो देख़्िये को छोई ना अनि योला हामी के बांचो रेसेशिव क्यारेक्टर अब यदी इ अफेस्प्रिंग हरू बीच हामी ले सेल्फ पोलिनेशन गराऊँदा आवा next generation महा अफेस्प्रिंग प्रोडक्शन गर्दा राइच रेशियो महा अब निव प्रोड़क्शन एप ॡ़ाउडक्शन गर्दा सब बन्धा पषला हामी ले राएच रेशयो श्रात प्रोडदा को लागी परेंट्स अब यह इनी अरुनी के वा नीव पैरेंट्स फिनो टाइप अब फिनो टाइप दुईटे क्यों हो हाइब्रीड टॉल हाइब्रीड टॉल और हाइब्रीड टॉल मां क्योग आरे हूं हाँ मिले पहला इसको जीनो टाइप हेर हूं जीनो टाइप हाइबरिट अरको क्याप्तल की स्मॉल टी आम ले पास हों, फेर अरको थरीको लिए अरको पैरेंस लिए प्याप्तल टी इनि अरूले अब गैमेट बनाओ दा, गैमेट मा रिदक्शन चेलिविजन बर मियोसिस बाट योटा क्याप्तल टी रा अरको के स्मॉल अर्फो इनि अरू बेच एदी सेल्फ पोलेनेशन, कीणा भने है? आम हाइबरिट शान इनि अरू मां सेल्फपोलेनेशन गरिए अर, आम सेल्फपोलेनेशन हुद अ अरू आ कची थरी अलियामेट हरे ट्रांस्फ़ण न क्याप्त्अने इल करी स्मॉल आ सेल्आऊ लिद् capital T, capital T of spring money. फेरी यदि U gamet र औरको gamet fuse होदा capital T small t अब यो गैमेट रा यो गैमेट फ्यूज होदा, capital T, small t, small t अब यो भाय हामरा F2 जेनरेशन अब F2 जेनरेशन मा हमिले 1, 2, 3, 4 of spring बनाई अब इनी हरु को रेशिव हमिले डिस्क्राइब गरदा सब बन्दा पहला हमिए रहो कती फरीका of spring बहा है यह उटा capital T, capital T, मत्रे होनी और को दूसरो capital T, small t, capital T, small t होनी तो इसरोत हरी को small t, small t, small t मत्रे होनी तो पहला capital T, capital T होने मत्रे बने को के pure tall UK, capital T, capital T होने जम्मा कती फरीक्षन बहा है यह उटा मत्रे अब क्याप्टल T, small t होने hybrid tall हेट्रोजाइगास बहा है, hybrid tall tall ने की न लेखे हो? capital T यदि भावा बने को dominant character हो तो capital T, small t होने को hybrid tall यह कती फरीक्षन बहा है, यह उटा दुई था तो 2 अब और को एरों pure short महने को small t, small t मत्रे होने pure short यह कती फरीक्षन बहा है, यह उटा मत्रे from only one अब यह से बाट हामिले ratio निकालदा संबंधा पहिला phenotype ratio phenotype ratio लाए हामिले dominant ratio बहा है, dominant ratio बहा है, dominant कती यह उटा मात्षा है, यह उटा pure tall और co hybrid tall यह तीन ते भाव के यह उटे phenotype किने भाने capital T, dominant हो हो ता dominant ratio यहां कती यह उटा बहा है, 3 यह उटा 2 फ्लास 1, 3 यह pure tall हो pure add hybrid tall अब यह समा मिले युशद मत्रे कती यह उटा मत्रे यह उटा मत्रे यह 2 बहान phenotype ratio निकालदा जति बने tall पी प्लान्टा चाय pure tall हो हो, hybrid tall हो दुट्री भने को टल हो अन्य थ्री प्योड शॉट हुआन अब येस्ते ये लाए डोमिनेंट आन्ड रेसेसिव रेसियो पनिवान सोहरो ये भने को के डोमिनेंट आन्ड रेसेसिव को रेसियो क्या है 3 is to 1 अरको नेक्स हमरो जेनो टाइप रेसियो जेनो टाइप रेसियो निकाला जेनेटिकली कती थरी को अफे स्प्रिंग हां मिले पाव है 1, 2, ये पनि ये मा पार्यो 3, टीन टाइप को जेनो टाइप पाव जस्मा pure tall कती ओटा भाव 1, अरको धरीको चा हामरो hybrid, hybrid tall कती ओटा पाव 2, अब तेस्ताई चा अरको हामरो pure short कती ओटा 1, तो 1 is 2, 2 is 2, 1 is genotype ratio of offspring of 10, अब ये मध्य हमेले के पावेरों ता, pure tall छुट्टियो, hybrid tall, hybrid tall जुन F1 जेनरेशन मा बने थियो, तेस्ताई pure tall छुट्टियो, hybrid tall पनी छुट्टियो, pure short पनी छुट्टियो, वानना ले dominant character, or recessive character छुट्टियो जसलाया हामी के बान्छो, segregation, love segregation, अब ये दी येला हमेलय, pure tall हुने प्रोगे कोती छुट्टियो ये थि स्तो कुछ्ट्ट्रचन आया वने, pure tall, जम्मा अफे श्प्रिंग आयो धूझी 2 प्लस 1 प्लस 1 फो, जस अमध्ये ये उता pure tall, भने को 25%, pure tall हुने प्रोगे लिटी भा, और को hybrid टल हुने probability कती सह यदी आ बने तो 4 ओटा मद्दे दूईटा बने को कती 50% अब यदी pure short हुने probability कती सह और 4 ओटा मद्दे यह उठाश प्योड सह तो 25% यह सरी percentage probability बनी हमिले निकालना सक्यों और phenotype genotype ratio बनी निकालना सक्यों अब सेम यही तरीक आले यदि what was type of a spring obtained in F1 and F2 generation crossing between white mouse and white mouse having white mouse and black mouse in which white mouse is here dominant character फेगी तेस्ते बनाऊ सक्यों F1 generation मा 100% white F2 generation मा pure white, hybrid white रग प्योर black आशारी छुटी निकालना यसला हमिके बन्सों law of segregation ज़ले पनी phenotype ratio रब phenotype ratio रब genotype ratio इसमा F2 generation मा यो ते निस्धितर रएड़ा है रब phenotype ratio 3 is to 1 phenotype ratio 1 is to 2 is to 1 तेस्लाइ हमिके बन्सों? law of segregation अबा नेक्स्त थार्ड लग हमिले जशलाइ law of independent assortment वा purity of gamete बन्सों तेस्लाइ बिस्क्राइब गर्शों variation बहने को के हो कति थरी को variation हूं सा mutation बहने को के हो variation दो mutation का factors हरू के के हूं detail मा next video मा describe words हूं